Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी अनंत चतुर्दशी व्रत की पूजा विधि। अनंत चतुर्दशी व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी के दिन मनाया जाता है। अनंत चतुर्दशी पर भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। तो चलिए देख लेते हैं अनंत चतुर्दशी पूजा विधि क्या है। अनंत चतुर्दशी की पूजा के लिए हमने यहाँ पर चौकी ली है। चौकी पर हमने पीला कपड़ा बिछाया हुआ है। आप पीले कपड़े की जगह लाल कपड़ा भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम चावल से अष्टदल कमल बनाएंगे और कलश स्थापना करेंगे। इसके बाद हम एक जल का कलश लेंगे और जल के कलश पर इस तरह से आप स्वास्तिक बना लें। मैंने पहले से ही इस पर स्वास्तिक बना के रखा है। अब हम अष्टदल कमल पर जल का कलश रख लेंगे। इसके बाद हम जल के कलश में डालेंगे सुपारी, एक सिक्का, अक्षत और बतासा। इसके बाद हम इसमें पान के पत्ते लगा देंगे। फ्रेंड्स, अनंत चतुर्दशी पूजा सामग्री का ऑलरेडी वीडियो मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। कलश पर हमने दीप कलश रखा है। अब हम एक पान का पत्ता लेंगे, उसके ऊपर हम चावल रखेंगे। पान के पत्ते पर चावल रखकर हम गौरी माता और गणेश भगवान को विराजमान करेंगे। इसके बाद हम चावल का आसन देकर भगवान विष्णु की फ़ोटो को भी विराजमान कर लेंगे। इसके बाद अनंत चतुर्दशी की पूजा में इस तरह से घी से या फिर पीले चंदन से अनंत भगवान बनाए जाते हैं। लकड़ी के पाटे पर उनको भी हम विराजमान कर लेंगे। यहाँ पर हमने पहले से ही अनंत भगवान बनाकर रखे हुए हैं। इसके बाद हम चावल का आसन देकर दीपक को भी रख लेंगे। इसके बाद हम दोनों दीप प्रज्वलित कर लेंगे और धूप बत्ती जला लेंगे और भगवान को धूप दीप दिखाएंगे। इसके बाद हम पान के पत्ते से गणेश भगवान को, गौरी माता को और विष्णु भगवान को स्नान कराएंगे। इसके बाद सबसे पहले हम गणेश भगवान का रोली चंदन से तिलक करेंगे, पूजन करेंगे। फिर गौरी माता का रोली से पूजन करेंगे, अक्षत अर्पित करेंगे और गौरी माता को हम महावर भी लगाएंगे। जो कलश हमने रखा है उसका भी हम पूजन करेंगे, अक्षत अर्पित करेंगे। और जो हमने अनंत भगवान बनाए हैं उनका भी हम चंदन से, रोली से पूजन कर लेंगे। और जो भगवान की हमने फ़ोटो रखी है उसका भी हम रोली चंदन से पूजन कर लेंगे। माता लक्ष्मी का हम रोली से पूजन करेंगे और अक्षत अर्पित करेंगे। फ्रेंड्स, अनंत चतुर्दशी की पूजा के लिए चौदह गांठ वाला अनंत धागा कैसे बनाएं, इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। अब हम माता को महावर लगा देंगे और गणेश भगवान को हम यहाँ पर दूर्वा घास अर्पित करेंगे, एक हल्दी की गांठ अर्पित करेंगे, एक सुपारी अर्पित करेंगे और एक रुपये का सिक्का और फूल अर्पित करेंगे।
इसके साथ ही हम गणेश भगवान को एक जनेऊ अर्पित करेंगे। इसके बाद हम एक पान का पत्ता लेंगे, उस पर हम रखेंगे सुपारी, लौंग, इलायची और बतासा और भगवान गणेश को और माता गौरी को अर्पित करेंगे। ठीक इसी तरह से हम दूसरा पान का पत्ता भी तैयार करेंगे और भगवान विष्णु को और माता लक्ष्मी को अर्पित करेंगे। इसके बाद हम एक वस्त्र रूपी कलावा भगवान गणेश को अर्पित करेंगे और दूसरा वस्त्र रूपी कलावा हम भगवान विष्णु को और माता लक्ष्मी को अर्पित करेंगे। इसके बाद हम चावल के आसन पर अनंत सूत्र को भी रखेंगे। इसके बाद हम अनंत सूत्र का रोली चंदन से अक्षत से पूजन करेंगे, फूल अर्पित करेंगे और सभी भगवान को हम फूल अर्पित करेंगे। जो भी आपके पास समय पर पुष्प उपलब्ध हों वो भगवान विष्णु को, अनंत भगवान को अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम एक फूल माला अनंत भगवान को अर्पित करेंगे और एक वस्त्र रूपी कलावा भगवान अनंत को अर्पित करेंगे। इसके बाद एक जनेऊ हम भगवान विष्णु को अर्पित करेंगे और दीपक का भी हम रोली चंदन से अच्छा से पूजन करेंगे, पुष्प अर्पित करेंगे। इसके बाद हम भगवान को भोग अर्पित करेंगे, पूड़ी, दही, सूखे मेवे, बेसन के लड्डू और बर्फी का। भोग में आप किसी भी पकवान का और किसी भी मिठाई का भोग भगवान को अर्पित कर सकते हैं।
इसके बाद हम फल का भोग अर्पित करेंगे। फल में हमने यहाँ पर केले लिए हैं और सेब लिए हैं, उसका भोग अर्पित करेंगे। आप कोई भी मौसमी फल का भोग भगवान को अर्पित कर सकती हैं।
और जो यहाँ पर हमने पूड़ी ली है और मीठा दही लिया हुआ है, उन पूड़ियों में से हम थोड़ा-थोड़ा तोड़ लेंगे और दही के साथ लगाकर हम अनंत भगवान का भोग लगाएंगे और सभी भगवान को हम जल अर्पित करेंगे। इसके बाद हम अपनी श्रद्धा अनुसार भगवान को कुछ दक्षिणा अर्पित करेंगे। दक्षिणा आप 11, 21, 51, 101 कुछ भी अपनी श्रद्धा अनुसार भगवान को अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम छोटा सा हवन करेंगे। आप हवन यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा के ऊपर है, आप हवन करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। मेरे यहाँ हवन होता है अनंत चतुर्दशी पर, इसलिए मैं हवन कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने धूप चढ़ाई है, उसमें मैंने कपूर डाला है। अब मैं 5 आहुति भगवान विष्णु के नाम से, अनंत भगवान के नाम से धूप की दे रही हूँ। उसके बाद मैं लौंग का जोड़ा भगवान विष्णु, गणेश भगवान और माता लक्ष्मी के नाम से दूंगी। और इसके बाद मैं 5 आहुति घी की दूंगी। और जो भी भोग हमने भगवान को अर्पित किया है उस भोग में से हम थोड़ा-थोड़ा हवन में भी अर्पित करेंगे, क्योंकि हवन के द्वारा ही हम भगवान को भोग अर्पित करते हैं, क्योंकि हमारा भोग अग्नि के द्वारा ही भगवान तक पहुंचता है। इसके बाद हम घी के दीपक से और कपूर से भगवान की आरती करेंगे। सबसे पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, माता गौरी की, भगवान विष्णु की, अनंत भगवान की आरती करेंगे।
अब हमारी आरती भी हो चुकी है। हम जल से आचमनी करा देंगे आरती को और भगवान को आरती देंगे और सब परिवार आरती ग्रहण करेंगे।
इसके बाद हम सभी भगवान के पैर छुएंगे और पूजा में जाने अनजाने में हुई गलती के लिए क्षमा प्रार्थना करेंगे। इसी के साथ परिवार की कुशलता के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे। इसके बाद हम हाथ में फूल लेकर और अक्षत लेकर अनंत चतुर्दशी व्रत कथा सुनेंगे या फिर पढ़ेंगे। अनंत चतुर्दशी व्रत की कथा आप आरती के बाद भी पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं या आरती से पहले भी सुन सकते हैं। इसके बाद हम गौरी माता को सिंदूर दान करेंगे और फिर माता से हम सिंदूर लेंगे। इस तरह से हम पांच बार माता को सिंदूर देंगे और माता से हम तीन बार सिंदूर लेंगे और अपना दो बार सिंदूर उधार छोड़ेंगे। इसी के साथ ही हमारी अनंत चतुर्दशी व्रत की पूजा संपूर्ण होती है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भर भर के लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और यदि आप हमारे चैनल राइट चॉइस Neeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राधे राधे।